हम खुद को एक धर्मनिरपेक्ष देश कहते हैं जो कि हम नहीं हैं। लोग मजाक उड़ा रहे हैं, ओह उनके तो 33 करोड़ देवी देवता हैं। hindu मूक प्राणी हैं, वो अक्सर बोलते नहीं हैं। द्वितीय विश्व युद्ध का एक बड़ा हिस्सा भारतीय मंदिरों के सोने के पैसे से लड़ा गया था। समय निकलता जा रहा है, ये एक चीज उन्हें करनी ही चाहिए, इससे पूरी दुनिया प्रज्वलित हो उठेगी।
नमस्कारम सद्गुरु। इस साल आम चुनाव आ रहे हैं, तो वो कौन सी एक चीज़ है जो आप चाहते हैं कि नवनिर्वाचित सरकार करे?
इस देश को कई चीजों की जरूरत है, जैसे कि आर्थिक विकास में तेजी की जरूरत है, जो निश्चित रूप से अगले 5 से 10 सालों में होगा, ऐसा मेरा मानना है। शिक्षा में बदलाव की जरूरत है, लेकिन आप मुझे केवल एक ही चीज दे रहे हैं, सिर्फ एक चीज। मेरे पास कई चीजें हैं, लेकिन अगर एक ही चीज बतानी है तो इस सभ्यता के खिलने के लिए और अगले 25 सालों में मूल्यवान होने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज यह है कि hindu mandir हिंदुओं के हाथों में आ जाने चाहिए। क्यों यह महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि आपको समझना चाहिए कि hindu mandir कोई प्रार्थना की जगह नहीं है, यह कोई पूजा स्थल भी नहीं है। ये ऊर्जान्वित प्राण प्रतिष्ठित स्थान थे अलग-अलग उद्देश्यों के लिए, ताकि मनुष्य उन्नति कर सकें। और अतीत में ऐसा हुआ भी, जब ज्यादातर दुनिया नहीं जानती थी कि यह सब क्या है, तब हम गणित, संगीत, खगोल विज्ञान, आध्यात्मिक प्रक्रिया के उच्चतम स्तर पर थे। अगर आप उन लोगों की विचार प्रक्रिया को देखें जो यहां 5 से 10 हजार साल पहले थे, तो दुनिया में कहीं भी इस तरह की चीजें नहीं हुई। यह सब इसीलिए हुआ क्योंकि हमने इंसान की आंतरिक खुशहाली में निवेश किया। मंदिर उसके ही भौतिक भव्य मूर्त रूप हैं। ये पूजा के स्थान नहीं है, ये कोई प्रार्थना के स्थान नहीं है जहां कोई पुजारी आपसे कहता है कि तुम मुझे इतने पैसे दो तो मैं तुम्हारा संदेश भगवान को भेज दूंगा और फिर वो तुम्हें जवाब देंगे और तुमसे बात करेंगे और वो सारी चीजें। मंदिर में आप सिर्फ दर्शन के लिए जाते हैं, प्रार्थना के लिए नहीं। आपको ये समझना चाहिए, आप मंदिर प्रार्थना के लिए नहीं जाते, आप सिर्फ वहां दर्शन के लिए जाते हैं, क्योंकि आप चुप नहीं रह सकते तो आप हर तरह की बकवास सोचना शुरू कर देते हैं। आपने वहां सोचा कि आपको कुछ कहना चाहिए, ऐसी भाषा में जो आपको ही समझ में नहीं आती, क्योंकि बस फोकस्ड रहने के लिए। ये दर्शन के बारे में है, उस रूप को आत्मसात करने के लिए अपने भीतर। ये भगवान को बुलाने के लिए नहीं है, भगवान बनने के लिए है। ये खुद के काम के लिए किसी को नीचे बुलाने के बारे में नहीं है, खुद को उठाकर उस संभावना तक पहुँचने के लिए है।
So,
अब हम अपने आप को एक धर्मनिरपेक्ष देश कहते हैं, जो कि हम नहीं हैं, क्योंकि ज्यादातर hindu mandir सरकार के हाथों में हैं। सरकारी बाबू उन्हें चला रहे हैं, व्यवस्थित ढंग से बर्बाद किए जा रहे हैं। भक्तों, भक्तों के बिना मंदिर नाम की कोई चीज नहीं होती। सिर्फ एक भक्त के हाथों में ही कोई चीज पवित्र बनती है।
hello?
एक कर्मचारी जो ये सोचता है कि कब उसकी तनख्वाह बढ़ेगी, क्या वो कोई ऐसी चीज संभाल सकता है जो लोगों के जीवन में ऐसी संभावना लेकर आएगी? और मंदिर कला, संगीत, संस्कृति, हर चीज का केंद्र रहे हैं, वो सब कुछ पूरी तरह से बर्बाद किया जा रहा है। तो ये मेरी संस्कृति बनाम तुम्हारी संस्कृति का सवाल नहीं है। ये एक सचेतन संस्कृति है जो इस तरह से बनाई गई थी कि मानव चेतना आपके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा हो। दूसरी चीजें उसके बाद आती हैं। यही वजह थी कि लोग तो झुग्गी झोपड़ी में रहे, पर उन्होंने आपकी कल्पना से परे मंदिरों का निर्माण किया। इंजीनियरिंग, वास्तुकला के अद्भुत उदाहरण और अथक प्रयास। कैसे एक हजार साल पहले, दो हजार साल पहले, पांच हजार साल पहले उन्होंने इस तरह के मंदिरों का निर्माण किया, जब पत्थरों को ले जाने या उठाने के लिए कोई मशीन नहीं थी, आवागमन के कोई साधन नहीं थे। लाखों टन पत्थर, कैसे इंसानों ने हाथों से ये सब किया होगा। जब आप वाकई इस बारे में सोचेंगे, अगली बार जब आप किसी प्राचीन मंदिर जाएँ तो इस पर गौर करें कि अगर आप यहाँ एक हजार या पंद्रह सौ या दो हजार साल पहले होते तो आप कैसे इन्हें मशीनों के बिना ऐसे रख पाते। ये सब सोच पाना भी असंभव है। पर उन्होंने ये चीजें की क्योंकि उन्होंने ये देखा कि इंसानों का विकास सबसे महत्वपूर्ण चीज है। इंसान के विकास को गति देना सबसे महत्वपूर्ण काम है। आज चाहे आप एक लग्जरी कार चलाते हो या किसी महल में रहते हैं या नहीं, ये महत्वपूर्ण नहीं है। मनुष्यों का ऊपर उठना सबसे महत्वपूर्ण चीज है। इस प्रक्रिया को तेज कैसे किया जाए? क्योंकि इंसान की विकास प्रक्रिया वहां पहुँच गई है जहाँ ये सचेतन विकास कर सकता है। मतलब आप लाखों साल ले सकते हैं या फिर आप वहां कल सुबह पहुँच सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। हम ये चुन सकें इसलिए ही हमने ऐसे मंदिरों का निर्माण किया। पर अब भी क्योंकि हर कोई सोचता है ये मेरा समुदाय, वो तुम्हारा समुदाय, तो ये प्रतियोगिता जैसा हो गया है। ये किसी के साथ प्रतियोगिता नहीं है।
ये मनुष्यों के कल्याण के साधन हैं जिनके बिना हम स्थूल जीवन जिएंगे। उन्नीस सौ तिरानवे में जब हम पहली बार इस जगह आए होलनेस प्रोग्राम के लिए, जब कुछ अड़सठ लोग मेरे साथ नब्बे दिनों के लिए थे, तब पहली बार मैंने किसी और से इस बारे में बात की, जबकि अठारह साल से ये मेरे गर्भ में था। पर पहली बार मैंने ये बोला कि हमें ध्यानलिंग मंदिर बनाने की जरूरत है। तुरंत ही, जैसे ही आप शिक्षित होते हैं, आप ऐसे हो जाते हैं। मैं खुद भी इस तरह की शिक्षा से गुजरा हूं। मंदिर क्यों, स्कूल या हॉस्पिटल क्यों नहीं? मैंने कहा वो सब चीजें बाद में होंगी, पहले हमें इसे बनाना है क्योंकि मैंने इसे गर्भ में धारण कर रखा है, हमेशा के लिए भीतर नहीं रख सकता।
हेलो?
मुझे इसे जन्म देना होगा। तो आज अगर ये मंदिर की जगह यहां कोई स्कूल होता या हॉस्पिटल होता तो क्या आप यहां होते? मैं पूछ रहा हूं। शायद जब आप बीमार होते तब आप यहां आते, या अगर आपके बहुत से बच्चे होते तब आप एडमिशन के लिए लाइन में लगे होते, नहीं तो आप यहां नहीं होते। तो यह महत्वपूर्ण है, एक मनुष्य के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण चीज है उसके विकास को तेज करके एक उच्च संभावना तक ले जाना। इसी उद्देश्य के लिए हमने इन संरचनाओं का निर्माण किया जबरदस्त प्रयासों से। और हर तरह के मंदिर, हर प्रकार के इंसानों के लिए, उनके हर तरह के उद्देश्यों के लिए, उन सभी चीजों के लिए। पर आज जिन्हें आक्रमणकारियों ने नष्ट कर दिया, उन्हें छोड़कर आज जो बचे हैं वो सरकारी बाबू चला रहे हैं। ये एक चीज सरकार को करनी ही चाहिए, क्योंकि लोग इसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, क्योंकि hindu मूक प्राणी होते हैं, मतलब आमतौर पर वो बोलते नहीं हैं, चाहे जो भी हो, क्योंकि हजारों साल के आक्रमणों ने उन्हें यह सिखाया है कि अगर तुमने अपना सिर उठाया तो तुम्हारा सिर चला जाएगा, इसलिए सिर नीचे करके चलो। तो इसका मतलब यह नहीं कि हमें किसी से लड़ाई करनी है। क्यों करेंगे? हम कह रहे हैं कि हर धर्म के समान अधिकार हैं, हर धर्म के पास स्वतंत्रता है जो वो करना चाहें। जब ऐसा है तो मंदिर सरकारों द्वारा क्यों चलाए जा रहे हैं? बस इसलिए क्योंकि वहां पैसा है, क्योंकि धन दौलत है। वैसे भी सारे जेवर, सोना, हीरे सब कुछ अंग्रेज ले गए, जो भी वो ले जा सकते थे, जहाज भर के। कई तरह से द्वितीय विश्व युद्ध का एक बड़ा हिस्सा भारतीय मंदिरों के सोने से मिले पैसे से लड़ा गया था, उसका एक बड़ा हिस्सा। लेकिन उसके बाद आजाद भारत में नेताओं ने सब चुरा लिया। भाड़ में जाए सोना, मुझे सोने या हीरे में दिलचस्पी नहीं है। जो सोना मंदिरों में था या अब भी है, मुझे उसकी परवाह नहीं है। ये ऊर्जा के रूप हैं, इन्हें जीवित रखना होगा ताकि आने वाली पीढ़ी को इनसे लाभ मिले। लेकिन समय निकला जा रहा है, तो इसका क्या असर होगा? इससे पूरी दुनिया प्रज्वलित होगी अगर हम इन स्थानों को शक्तिशाली रखें। ये सिर्फ हिंदुओं के लिए नहीं है, इस धरती के हर इंसान को इनसे लाभ होगा, धरती के हर जीवित प्राणी को इनसे लाभ होगा। ऐसा करने का एक तरीका है और भारत के बाहर कई देश इसे समझ रहे हैं, लेकिन यहां राजनीतिक कारणों से और लालच की वजह से हम इन्हें ऐसे पकड़े हुए हैं। अगर मुझे नई सरकार से सिर्फ एक चीज बोलनी हो तो ये एक चीज होनी चाहिए, क्योंकि ये उस तरीके को बदल देगा जैसे हम खुद को शिक्षित करते हैं। ये उस तरीके को बदल देगा जैसे हम खुद को देखते हैं और दूसरों को देखते हैं। मुझे बताइए, इस युवा स्त्री को इस तरह से देखना अच्छा होगा या फिर इस तरह से? मैं पूछ रहा हूं, किसी खास रिश्ते में उस तरह देखने की भी गुंजाइश होती है, पर जब वो सड़क पर मेरे सामने होती है तो क्या उसे इस तरह देखना बेहतर नहीं होगा?
हेलो?
उसके लिए, मेरे लिए, समाज के लिए क्या यह बेहतर है? यही इसका मतलब है कि जिसका लोग मजाक उड़ाते हैं, अरे उनके तो 33 करोड़ देवी देवता हैं, क्या बकवास है। अरे यहां तो सांप एक भगवान है, गाय भगवान है, बैल भगवान है, क्यों नहीं, एक पत्ता भी भगवान है। सृष्टि का हर छोटा अंश ईश्वर है। अगर आप एक अणु को देखें, अगर मैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में एक अणु को भी देखूं तो पहली चीज मैं यही करूंगा,
हेलो?
क्योंकि यह महत्वपूर्ण है। यह संस्कृति बाकी सारी दुनिया के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि दुर्भाग्य से बाकी की दुनिया जीत हासिल करने के मोड में है। वो जो भी देखते हैं उसे जीतना चाहते हैं। जो भी वो देखें उसके सामने झुकने जैसी कोई बात ही नहीं है। अगर ऐसा होना है तो इन मंदिरों को जीवित रखना होगा, सिर्फ इमारतों की तरह नहीं, बल्कि सजीव रूप में। इन्हें सजीव साधनों के रूप में बनाया गया था मानव चेतना को रूपांतरित करने के लिए। इसे वापस आना होगा, क्योंकि आप एक चीज पूछ रहे हैं तो मैं ये कह रहा हूं, जिसकी भी सरकार बने ये एक काम उन्हें करना ही चाहिए।